एक समय की बात है मोहनपुर्णाम गाउं में सदानन्दाम का एक गरीब ब्राम्हन रहता था वो स्वभाव से बहुत धर्म, कर्म और पूजा पार्ट करने वाला था तुम कौन हो बेटी, तुमने मुझे पिता कहा है मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है मैं आपको रोजाना यहां पीपल पर जल चड़ाते हुए पूजा करते देखती हूँ इसलिए मैंने आपको अपना पिता कहा है पिता जी, क्या मैं भी आपके साथ आपके घर चलो? मेरे साथ, पर मेरी तो पहले से ही छे लड़ किया है अगर मैंसे अपने घर ले गया तो खिलाऊंगा क्या? हम तो रुखा सुखा खा लेते हैं, पर ये बेचारी रुखा सुखा कैसे खा पाएगी? ब्रामन कुछ नहीं बोला और वापिस घर लोटाया अब ब्रामन जब भी पीपल पर जल चड़ाने जाता तो ऐसा हर रोज होने लगा इसी चिंता में ब्रामन बहुत कमजोर हो गया उसका मन अशांत रहने लगा एक दिन ब्रामन की पत्नी उससे बोली सुनू जी क्या बात है आप कुछ दिनों से अशांत और दुखी दिखाई दे रहे हो मैं आपकी इतनी सेवा करती हो फिर भी आप इतने कमजोर क्यों होते जा रहे हो इसका क्या कारण है? आपको कौन सी चिंता सता रही है? मुझे कहिए शायद मैं आपकी कोई सहायता कर सकूँ यशोदा कुछ दिनों से मैं जब भी पीपल पर जल चड़ाने चाता हूँ उस पीपल मैंसे एक लड़की निकल कर आती है और मुझे बड़े प्रेम से पिताजी कह कर बलाती है और रोजाना मेरे साथ आने की बात कहती है अब तुम ही बताओ, हम उस कन्या को क्या खिलाएंगे और उसके क्या सेवा करेंगे? अरे, तो इसमें चिंता की क्या बात है? जहां हमारे छे लड़किया है, वहाँ एक और सही जिस दिन से ब्रामन उस लड़की को घर लाया उसी दिन से उसके दिन बदलने लगे रसोई में जबरदस्ती खुद खाना बनाने चली गई है मैंने तो उसे कहा कि तू अभी बहुत चोटी है तेरा हाथ चल जाएगा पर वो नहीं मानी, हम सब के लिए भोजन बना रही है कन्या ने गूतने के लिए आटा निकाला तो आटे की परात अपने आप भर गए वो कन्या जिस किसी चीज को हाथ लगाती वो दुखनी हो जाती कन्या रूपी देवी लक्षमी ने कई प्रकार के भोजन बना दिये सभी ने उस दिन भर पेट भोजन किया कमला तुमने तो बहुत ही स्वादिष्ट भोजन बनाया है पिता जी फिर तो आप थोड़ी सी दाल और ले लो सब भोजन कर चुके थे थोड़ी देर बाद ब्रामणी का भाई मिलने गया यशोदा बहन कहा हो अरे ग्यान भया आप अचानक हाँ वो गाउं में थोड़ा जरूरी काम था सोचा तुमसे मिलता चलू तुम बैटो में तुम्हारे लिए पाली लाती हो यशोदा बहन बहुत जोरों की भूक लगी है कुछ खाने को हो तो वो भी लेती आना सब तो भोजन कर चुके हैं अब मैं ज्यान भया को क्या खिलाओंगी मा क्या हुआ आप क्यों परिशान हो बेटी तेरे मामा आए है रसोई में कुछ भी खाने को नहीं है अब भया को क्या दू उन्होंने खुद से भोजन के इच्छा जताई है मा आप चिंता मत करो मैं कुछ करती हूँ कमला तो साक्षाद देवी लक्षमी थी वो रसोई में गई और अपने मामा के लिए स्वादिश्ट भोजन बना लाई उन्होंने खुशी-खुशी भोजन किया शाम हुई तो कमला ब्राम्भनी से बोली मा आप दिया चला कर यहीं कोट्री में रख दो आज मैं यहीं सोँगी पर कमला बेटी तू अभी बहुत छोटी है यहां अकेले कैसे सो पाएगी? तू डर गई तो मा आप चिंता मत करो मैं नहीं डरूँगी यह शोधा को समझा कर कमला बनी लक्ष्मी मा कोट्री में ही सो गए आधी रात को कन्या के रूप में मा लक्ष्मी उठी और कोट्री में चारो और देखने लगए और देखते ही देखते कोट्री में धन, दौलत और अनाज के भंडार पर गए मा लक्षमी अपने देवी रूप में आ गई और वहां से जाने लगे तभी ब्राम्हर ने उन्हें आवाज लगाई देवी लक्षमी आप मेरे घर में एक कन्या के रूप में बेटी बन कर आई और मैं आपको पहचान भी नहीं सका हे लक्षमी मा हम पर कृपा करो हे देवी लक्षमी हमसे कोई भूल हुई हो तो हमें शमा कर देना तुम दोनों ने तो मेरी बहुत सेवा की है और मैं तुम दोनों की सेवा से बहुत प्रसन्न हूँ तुम दिन रात पूजा पाट में ध्यान लगाते हो मेरी पूजा करते हो सब का भला करते हो कार के सुखों का वास हो गया जान की एक गरीब औरत थी वो एक छोटा सा धाबा चलाती थी उसके पती की एक एकसिडेंट में रीड की हड़ी तूट गई थी जिसके कारण वो बिस्तर से उठ भी नहीं पाता था तब से पती और दो बच्चों की जिम्मेदारी जान की अकेले ही उठा रही थी जान की ढाबे पर पूरा दिन मेहनत करती और जो भी कमाई होती उससे घर का गुजारा करती थी कुछ दिनों से जान की के ढाबे पर रोजाना एक बूरी औरत खाना खाने आने लगी थी उस गरीब औरत के पास खाना खाने के पैसे नहीं होते थे इसलिए जानकी उसे मुफ्त में ही खाना खिलाती थे ये लो अम्मा आराम से खाना खाओ मैं तुम्हारे लिए रायता और थंडा पानी लाती हूँ जीती रहो बेटी भगवान तुम्हारा भला करे तुम मुझ गरीब लाचार बुढ़ी को रोजाना भर पेट खाना खिलाती हो ये सबसे बड़ा पुर्णे का काम है धन्यवाद अम्मा मुझे आपकी दुआओं की बहुत जरुरत है बस आपके आशिरवात से मेरा ये ढ़ाबा चलता रहे यही दुआ देना हाँ बेटी ऐसा ही होगा जो दूसरों की मदद करता है ईश्वर हमेशा उसकी सहायता करते है ऐसे ही दिन गुजर रहे थे जानकी रोजाना सुबा अपने पती को दवाई और खाना देखर बच्चों को स्कूल भेशती और धाबे पर आजाती सारा दिन धाबे पर काम करती और रात को ठकी हारी घर लोटती जानकी तुम कितनी अच्छी हो तुम मेरी और बच्चों के कितनी सेवा करती हो सारा दिन घर का भी काम धाबे पर भी काम तुम कितना ठक जाती होगी अरे जब आप और बच्चे मेरे साथ बाते करते हो तो मेरी सारी ठकान मिट जाती है ऐसे ही बाते करते हुए ना जाने जानकी की आँख कब लग जाती है उसे पता ही नहीं चलता मेरे ढाबे पर तो कोई भी ग्राहक नहीं आया सब सामने नए ढाबे पर ही जा रहे है अब क्या होगा अगर मेरे ढाबे पर कोई नहीं आया तो बना हुआ सारा खाना बेकार जाएगा मैं कैसे कमाई करूँगी जान की अभी इसी परिशानी में थी कि तभी वो बुड़ी औरत वहां आ जाती है जान की बुड़ी औरत को खाना देती है क्या हुआ बेटा तुम किस परिशानी में हो आज तुम्हारा मन ठीक दिखाई नहीं दे रहा अम्मा बहुत घबराहट हो रही है आज सुबह से एक भी ग्रहाक नहीं आया वो सामने एक नया ढाबा खुल गया है हर कोई वहीं से खाना खा रहा है मैं क्या करूंगी अम्मा कैसे घर चलाऊंगी बेटी तु चिंता मत कर तु देवी लक्षमी की आराद ना कर उनकी कृपा से तेरे सारे दुख दूर हो जाएंगे देवी लक्षमी की पूझा करने से तेरा काम फिर से चल पड़ेगा ठीक है अम्मा अगर ऐसा करने से मेरे कश्ट दूर होते हैं तो मैं देवी लक्षमी की दिन रात पूझा करूंगी बुरी अम्मा के कहने पर जानकी ने मालक्ष्मी की पूजा करनी शुरू करती। जानकी को कई दिन दीट गये थे पर उसके धाबे की बिक्री नहीं हो रहे थी और दिन पर दिन उसका नुकसान होता जा रहा था। वो जो भी खाना बनाती थी वो सब पड़ा रहता था और एक या दो ग्राहकी उसके धाबे पर आ रहे थे। जानकी के धाबे के सामने वाला धाबा बहुत चल निकला था। उसका मालिक बहुत खुश था। उससे अपने उपर घमन ढूने लगा था। दाबे बारे में सारी जानकारी मिलने के बाद ही हम या पर आज अपनी आखों से देख भी लिया कि तुम अपने भोजन में मिलावट करके ग्राहकों को भोजन खिलाते हो। इनस्पैक्टर साब, सामने जानकी का ढबा है, हमने भी कितनी बार उस दाबे से खाना काया है, पर मजाल है आज तक हम सम मैं से कोई भी बीमार पढ़ा। बिल्कुल भाई साब आप ठीक करें जानकी जी के धाबे से हम कितनी बार खाना खाते हैं पर हम मैंसे कभी कोई बिमार नहीं पड़ता इंस्पेक्टर साब गलती हो गई आज के बाद मैं कभी भी खाने में मिलावट नहीं करूँगा मुझे छोड़ दीजिए रह वलदार ये धाबे पताला लगा दे आज के बाद ये धाबा कभी नहीं खुलेगा धाबे वाले को अपनी गलती की सजा मिल जाती है और ग्राहक फिर से जानकी के धाबे पर खाना खाने आने लगते हैं ये देखकर जानकी बहुत खुश होती है हे देवीलक्ष्मी आज आपकी कृपा से मेरा धाबा फिर से चल पड़ा है पर वो अम्मा आजकल मेरे पास नहीं आती है बताने ही क्या बात है उन्होंने नहीं तो मुझे आपके बारे में बताया था जानकी कई दिनों तक उस बुरी अम्मा के आने का इंतिजार करती है पर बुरी अम्मा ने वहाँ आना छोड़ दिया था जानकी उन्हें बहुत याद करती है एक रात जब वो सो रही थी जानकी मैं जानती हूँ तुम मुझे बहुत याद कर रही हो और तुमने मेरी बहुत सिवा की है मैं ही तो तुम्हारे पास प्रति दिन भोजन खाने आती थी बुड़ी अम्मा, बुड़ी अम्मा के रूप में आप मेरे पास भोजन खाने आती थी मा, मैंने आपको पैचाना ही नहीं मुझे शमा कर दो, मा आज आपकी पूझा करके मेरी जिंदगी में खुशिया फिर से लोटाई है मेरा ढावे का काम फिर से चल पड़ा है जांकी ये सब तुम्हारे पुर्ण कर्मों का फल है तुमने मुझे बूड़ी और लाचार समझ कर हमेशा भूख में भूचन खिलाया है मैं तुम्हारी सेवा से बहुत प्रसंद हूँ मांगो क्या मांगती हो मां मेरे पती बीमारी से बिस्तर पर पड़े है आप अपनी कृपादरिश्टी से उन्हें ठीक कर दीजे मैं तुम्हारी ये इच्छा पूर्ण करती हूँ मांगो तुम्हें और क्या चाहिए देवी लक्षमी मुझे बस ये आशरवाद दीजे कि मैं सदैव आपकी पूझा करती रहू और आपका आशरवाद हमेशा मेरे परिवार पर बना रहे ऐसा ही होगा मेरी कृपादरिश्टी सदैव तुम पर और तुम्हारे परिवार पर बनी रहेगी जानकी को अपना अशरवाद देकर देवी लक्षमी अंतरध्यान हो जाती है जानकी का सपना तूटता है वो देखती है उसका पती बिलकुल ठीक हो चुका है ये देखकर वो खुशी से रोपड़ दी जानकी अपने पती और बच्चों के साथ देवी लक्षमी की पूझा और आरती करती है देवी लक्षमी की कृपा से जानकी के जीवन के सारे दुख दूर हो गए थे